हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको इस तरीके से अपने मुबाईल में प्रॉब्लम आता है यहां पर आप लोग देख सकते हैं यहां पर लिखा रहता है order something went wrong please contact to admin इस तरीके से अगर आप आपको प्रॉब्लम आता है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहां पर कैसे inspiring करेंगे तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूं कि ये प्रॉब्लम आपको यहां पर क्यों आता है तब आपको जब आप लोग यहाँ पे submit पे क्लिक करते हैं तो इस तरीके से problem आता है तो यहाँ पे आपको उस condition में क्या करना है सबसे पहले तो आप लोग यह चेक का लिजे कि यहाँ पे जो भी form में जो भी details आपको मंगा हुआ है वो आपने सहीं से fill किया है कि नहीं किया है उसको आप लोग चेक का लिजे कई बार क्या होता है कि कुछ-कुछ जो भी documents मंगा रहता है वो यहाँ पे fill नहीं होता है और जब आप लोग submit पे click करते हैं तब आपको यह error so करता है तो आपको यहाँ पे जो भी documents मंगा है जो भी information मंगा रहता है उस सभी information को आपको यहाँ पे जो हे अच्छे से click करके apply करना ए ताकि आपको कोई भी error यहाँ पे so ना करे तो आप लोग यहाँ पे वो सभी चीजे एपलाई कर लिजी अच्छे से और सम्मिट पे क्लिक करेंगे तो आपको यह प्रॉब्लम नहीं आएगा और कई बार यहाँ पे नैटवर्क इसूप के कारण यहाँ पे यह प्रॉब्लम आ सकता है तो उस कंडिशन में आपको यहाँ पे अपने फोन में नैटवर्क को ठीक कर लेना है एक तरीका में आपको बता देता हूँ यहाँ पे आपको अपने मोबाईल में जो भी एरोपलेन मूड होता है उसको आपको इनेबल करना है enable करने के बाद आप लोग उसको disable कर लिजिए तो फिर इसके बाद थोड़ा पांट network आजाएगा आपके phone में तो फिर आपको यहाँ पे इस तरीके से problem नहीं आएगा तो दोस्तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे इस problem को ठीक कर सकते हैं तो चलिए मिलते हैं next video में और आपको कोई भी problem आता है तो आप लोग यहाँ पे मेरे को comment करके जरूर बताईएगा तो चलिए मिलते हैं next video में